देश में आजादी का अमरत मौस्तों मनानी के तैयारियां चल रही हैं और हर घर तिरंगा मुहिम चलाई जा रही है कानपूर में तिरंगा यात्रा निकाल कर लोगों को देश के प्रती जागरुक करने का काम भी किया जा रहा है वहीं दूसरी तरफ कानपूर सहर की नागरिक महापूर प्रमला पांडे ने कानपूर के आजाद नगर इस्तित एक निजी स्कूल में आई लोगों को संबोधित करते हुए जंडरे वित्रित किये साथ उन्होंने बताया कि प्रियम मोदी के आवाहन पर तिरंगा यात्रा और हर घर तिरंगा पहराने की मुहिम चलाई जा रही है इस मुहिम के अंतरगत युवाओं और बच्चों को जागरुक करने का काम भी किया जा रहा है आज आज आद नगर चवराहे पर बहुत साल से हमारे साथ रहे मेरे भाई राजियो सुकला जो केडिये में भी रहे जम मैं पार्सर थी और जम मैं मेयर बनी तो हमारे साथ धाई तिन साल हमारे साथ नगर निगम में भी रहे आज उनके द्वारा और हमारे स्कूल के बच्चों के टीचर के द्वारा आज यहां धंडा वितरन किया है यह हमारा महुत्सो जो 75 चल रहा है इसके अंतरगत हर घर में ध्वज हो हमारा राष्टी ध्वज हो इसके लिए यहां की जनता ने सब को एक एक जंडा प्रदान किया है और मैं सहर की जनता से अपील करती हूँ कि हर घर में यह भज 15 चल रहा है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हाँ, बेल आइकॉन दबाना न भूले ताकि हर ख़बर का अपडेट आप तक पहुँचे तुरंद आप हमें इंस्टा, ट्विटर और फेस्बुक पर भी फॉलू कर सकते हैं हमारे आईडी है अट रेट ज्यादी ड्यूस्प्लाश